हेलो स्टुडेंट्स हवर यूट्टू टू माइ यूटूब चैनल पंकच फिजिस कुलाटी स्टुडेंट्स आपको इस चैनल पर नाकेवल ग्रेजुएशन एंड पूस्ट ग्रेजुएशन फिजिस के टॉपीस की सबसे असान एक्स्प्लेनेशन देखने को मिलती है बलकि कि आपको साथ के साथ ये भी बता आता है कि आपको एक्जाम में क्या और कैसे लिख के आना है ताकि आप सिरफ एक वीडियो देखके ही अपने नोट्स बना सकें और एक्जामस में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकें तो शुडिंट्स आज ये चैनल को सब्स्राइब कीजि एक और important topic के बारे में जिसका नाम है fundamental और basic poison brackets देखे students classical mechanics में हमारे पास चार ऐसी poison brackets होती हैं जिनको हम fundamental या फिर basic poison brackets कहते हैं अब वो चार poison brackets कौन-कौन सी हैं और उन चार poison brackets की values क्या क्या निकल के आएंगी यही आज के इस वीडियो में आपको बताया जाएगा यह चार fundamental और basic poison brackets पढ़ना इसलिए जरूरी है क्योंकि यह fundamental और basic poison brackets जो हैं जो आगे इस unit के आने वाले topics हैं उसमें use होने वाली हैं तो चलिए students देखते हैं कि ऐसी कौन-कौन सी poison brackets हैं जिनको हम fundamental और basic poison brackets कहते हैं तो इसमें आप शुरुआत करेंगे by definition से माली जी आपके बाद दो functions हैं F and G और दोनो functions जो हैं वो तीन independent variables के function हैं तो आप जानते हैं poison bracket of function F with G को हम कैसे लिखते हैं Summation I curly F by curly QI curly G by curly PI minus curly F by curly PI curly G by curly QI यह अब तक जितने भी वीडियो's हमने poison bracket के उपर बनाए हैं उसमें आप जान चुके हैं कि किनी दो function के poison bracket को इस परकार से लिखा जाता है और order जो है वो बिल्कुल as it is होना चाहिए QI से start होगा यहाँ पर उपर FG और यहाँ पर PI QI होगा यहाँ पर QI PI होगा इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे यह first equation होगी अब यहाँ पर हम कुछ cases consider करेंगे पहला case है let G is equal to small QL हम इस G को QL से replace करेंगे then from 1 तो equation 1 में जहाँ जहाँ G लिखा हुआ है capital G वहाँ वहाँ आप small QL लिख देंगे तो आपको क्या मिलेगा आपको मिलेगा poison bracket of F इस G की जगा QL लिख दिया is equal to summation I bracket start curly F by curly QI ऐसी रहेगा इस G की जगा QL लिख देंगे तो आपको मिलेगा curly QL by curly PI minus curly F by curly PI और इस G की जगा आपको लिख दिया curly QL by curly QI क्योंकि यहाँ पर I indices already चल रहा था तो हमने यहाँ पर I नहीं लिया है एक new index लिया है जो की है small L आप चाहें तो इस small L की जगा small J भी ले सकते हैं और small K भी लिख सकते हैं तो पॉजन ब्रैकेड ओफ F with QL जो है वो यह निकल के आया है तो आए श्टुडेंट्स right hand side को आगे थोड़ा solve करते हैं by using knowledge of previous lectures curly F by curly QI यह ऐसी रहेगा अब यहाँ पर देखिए curly QL by curly PI लिखा है बट हम जानते हैं Q and P जो हैं वो independent variables है और अगर उपर Q लिखा है नीचे P लिखा है या उपर P लिखा है नीचे Q लिखा है तो मैंने आपको बताया था previous videos में उसका answer हमेशा 0 होता है चाहे curly Q by curly P हो चाहे curly P by curly Q हो क्योंकि यह Q and P जो है वो independent variables है तो इनका एक दूसरे के respect में जो partial derivative होगा वो हमेशा 0 आएगा बहुत important चीज है जो बहुत बार use होती है derivations में आगे देखिए इस ये term बन गी 0 minus curly F by curly P I ऐसे अब यहाँ पर देखिया आगे curly QL by curly Q I आ रहा है यहाँ पर Q है यहाँ पर Q है तो इस case में जब हमारे पास same same variables appear होते हैं उपर और नीचे और उनके indices अलग-अलग होते हैं जैसे यहाँ पर small L और यहाँ पर I है तो इस case को हम represent करते हैं chronicle delta symbol से जिसको हम denote करते हैं delta पहले उपर L लिखा तो पहले L आएगा नीचे I लिखा तो यहाँ पर I आएगा अगर हमारे पास Q की जगा small P होता उपर और नीचे भी Q की जगा small P होता तो उस case में भी हम इसको chronicle delta symbol से ही represent करते अगर हमारे पास कर ली PL by कर ली PI होता तो भी इसको हम delta L I से represent करते तो students इसको हम लिखेंगे chronicle delta symbol delta L I अब देखे students आईए आगे बढ़ते हैं यह term तो हो गई 0 is equal to summation I इस minus sign को मैं बहार ले आता हूँ यहाँ पर curly F by curly PI delta L I तो यह हमारे पास F, QL का poison bracket यहां तक हम पहुंच चुके हैं इसके आगे हम बात करेंगे next section के अंदर तो students पिछले section में हमने poison bracket of F with QL को यहां तक find कर लिया था अब आई आगे बढ़ते हैं पिछले section में हमने देखा था जो chronicle delta L I था वो किसको हमने put किया था curly QL by curly QI को put किया था अब delta L I की value 1 कब होगी जब हमारा I L के बराबर हो जाएगा when I is equal to L तो जब आप I की जगा L put कर देंगे तो यहां पर क्या होगा curly QL by curly QL is equal to del L I तो यह कट के क्या आजाएगा 1 आजाएगा तो कहने का मतलब यह है कि आप जब इस summation को expand करेंगे और जब आप I की value जब I की value L के बराबर हो जाएगी तो यह term जो है वो 1 हो जाएगी यह मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया था and this is the property of Kronecker delta symbol कि जब आपके यह दोनों indices इस बराबर हो जाते है चाहिए यह L है चाहिए आई है जब यह आपस में बराबर हो जाते है तो इसकी value जो है वो 1 हो जाती है अगर बराबर नहीं होते तो इसकी value जो है वो 0 होती है यह हम already discuss कर चुकी है तो इस summation को expand कीजिए और जहाँ जहाँ आई लिखा है वहाँ L पुट कीजिए तो आपके पास आजाएगा minus curly F by curly PL और यह value जो है वो 1 हो जाएगी क्योंकि जब I L के बराबर हो जाएगा तो यह काट के इसको 1 मिलेगा तो आपके पास positive bracket of F with QL की value जो आई है वो यह निकल काई है minus curly F by curly PL तो इसके भी आगे दो sub cases हम बना सकते हैं तो sub case A यह होगा कि अगर आप F को Q के ले ले तो इसको अगर हम second equation दे दें और second equation में जहाँ जहाँ F लिखा है वहाँ Q के पुट कर दें तो आपको क्या मिलेगा F की जगा Q के यहाँ पर QL as it is equal to minus as it is curly F की जगा Q के और नीचे curly PL as it is आजाएगा तो students Q and P जो हैं वो independent variables हैं तो जो Q के का partial derivative होगा PL के respect में वो 0 हो जाएगा तो जो पहली fundamental और basic poison bracket निकल के आ रही है वो यह निकल के आ रही है Q क, QL is equal to 0 इसे हम बोलते हैं fundamental और basic poison bracket और इसको हम दे देते हैं equation number 3 तो sub case 2 बनाते हैं sub case B में आप F को लेंगे P के, L हम already ले चुके थे I हम already ले चुके थे तो यहाँ पर आपको indices जो हैं वो अलग ही रखने हैं जैसे मैंने यहाँ पर K रखा है यहाँ पर K रखा है आप चाहें तो I और L को छोड़ के कुछ भी यहाँ पर small letters में ले सकते हैं चाहे वो J हो चाहे कुछ भी हो बढ़ हम ज़्यादा तर I, J के L ही use करते हैं तो हमने यहाँ पर K ले लिया है तो अब अगर हम F को P के ले लें then from 2 और F की जगा P के पूट कर दीजिए तो आपको मिलेगा P क कॉमा QL is equal to minus कर ली P के जगा P के पूट कर दीए नीचे कर ली P L अब देखिए यहाँ पर P है यहाँ पर भी P है तो same same variables आगे और same same variables के लिए हम use करते हैं chroniker, delta symbol जिसको हम delta से नोट करते हैं यहाँ K लिख है तो पहले K आएगा और यहाँ पर L लिख है तो यहाँ पर L आएगा तो जो second fundamental और basic poison bracket निकल के आ रही है वो है P क कॉमा QL is equal to इसकी value निकल के आ रही है डेल के L इसको हम दे देते हैं equation number 4 तो students जैसे हमने यह दो fundamental poison brackets find की है और इनकी values find की है वैसे हम आने वाले sections में बाकी बच्ची हुई दो fundamental poison bracket देखेंगे आखिर दो बाकी बच्ची हुई fundamental poison bracket कैसी होती है और उनकी क्या-क्या values निकल के आती है तो students पिछले sections में हमने दो fundamental और basic poison bracket जो है वो देख ली थी किस परकार की होती है और उनकी क्या values निकल के आती है जो पहली fundamental poison bracket थी वो थी क्योंके comma ql is equal to 0 इसको हमने third equation दिया था और जो दूसरी fundamental poison bracket थी वो थी pk comma ql is equal to negative of delta kl इसको हमने fourth equation दिया था अब बारी है बाकी बच्चे हुए दो fundamental poison bracket को derive करने की आखिर वो कैसी होती है और उनकी क्या values निकल के आती है तो first equation से हमें पता है poison bracket of f with g जो है वो कुछ इस परकार से express की जाती है यह हमारी first equation थी अब हम case 2 लेंगे पहले जब हमने case 1 लिया था वहाँ पर g को हमने case 1 में हमने g को small ql लिया था और यह दो fundamental poison bracket drive की थी उनके sub cases बनाके अब हम capital g को pl लेंगे और बाकी बच्ची हुई fundamental poison bracket जो है वो drive करेंगे तो अगर आप इस equation में जहाँ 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 वहाँ वहाँ small pl put कर देंगे तो आपको क्या मिलेगा f, g की जगा pl is equal to summation i curly f by curly qi g की जगा pl और नीचे curly p i minus curly f by curly p i is g की जगा pl और नीचे है curly qi तो आइए right hand side को थोड़ा solve करते हैं f, pl is equal to summation i curly f by curly qi as it is अब p के नीचे p आ रहा है और जब भी same same variable के नीचे same variable आता है p के नीचे p हो चाए q के नीचे q हो तो उसको हम represent करते हैं chronica delta symbol से यह मैं बार बार आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि यह चीज़े आपके दिमाग में अच्छे से fit हो जाए क्योंकि इसके बिना आप classical mechanics जो है वो अच्छे से नहीं समझ पाएंगे तो p के नीचे p है तो delta आजाएगा delta उपर l है तो पहले l और नीचे i है तो यहाँ पर i आएगा minus curly f by curly pi यहाँ पर curly pl by curly qi है p के नीचे q है तो यहाँ पर p और q जो है वो independent variables है तो इनका एक दूसरे के respect में जो partial derivative होगा वो 0 होगा चाहे q के नीचे p हो चाहे p के नीचे q हो उसका अंसर जो है हमेशा 0 आएगा तो यह डम जो है वो हम हटा देते हैं तो आपको मिलेगा summation i curly f by curly qi delta li तो delta li की value 1 कब होगी जैसे मैंने आपको पीछे बताया था जब i की value l के बराबर हो जाएगी तो इस summation को expand कीजिए और जब यह summation में i की value l के बराबर हो जाएगी तो यह value जो है वो 1 हो जाएगी तो जहां जहां i लिखा है वहाँ वहाँ output कर दीजिए तो आपको मिलेगा curly f by curly ql और यह बन जाएगा 1 क्योंकि जब i l के बराबर हो जाएगा तो यह 1 हो जाएगा क्योंकि यह भी मैं आपको बता देता हूँ क्यों जब i l के बराबर हो जाएगा तो यह value जो है वो 1 हो जाएगी delta li जो है वो 1 हो जाएगा जब आपका i l के बराबर हो जाएगा तो यहा को drive करेंगे next section के अंदर तो students पिछले section में हमने positive bracket of F and PL को कर लिए QL तक drive कर लिया था इसको हम 50 question दे देते हैं तो आगे इसके दो सबकेसिस बनाएंगे सबकेस A let F equal to QK जैसे हमने case 1 का पहला सबकेस बनाया था तो उसमें भी हमने F को QK लिया था तो यहां पर भी हम F को QK लेंगे तो आप लिखेंगे positive bracket of QK and PL F की जगा हमने QK पुट कर दिया that will be equal to F की जगा QK पुट कर दो कर ली QK by कर ली QL तो Q के नीचे Q आ रहा है same variable के नीचे same variable आ रहा है तो इसे हम represent करेंगे क्रोनेकर डेल्टा सिंबल से डेल्टा से क्यूके कॉमा पी यल विल बी एक्वल टू डेल्टा के यल और इसको हम देंगे six equation तो हमारी जो third fundamental और basic poison bracket होती है वो कुछ इस परकार से होती है अगर आप fourth और six को compare करेंगे तो ध्यान से देखिए अगर पी के कॉमा क्यूल है तो माइनस डेल्टा के यल आ रहा है और अगर क्यूके कॉमा पी यल है तो प्लस का डेल्टा के यल आ रहा है यह बहुत ही important results हैं दोनों यह है हमारी sixth equation तो आईए देखते हैं case sub case number two में आप क्या लिखेंगे sub case b let f equal to pk अब f को pk put कर दीजिए fifth equation में तो आप लिखेंगे then from five भी लिख दीजिए यहाँ पर then from five तो f की जगा pk put करने में आपको क्या मिलेगा pk, pl is equal to curly pk by curly ql p and q जो है वो independent variables हैं तो यह जो partial derivative है यह 0 हो जाएगा तो आप pk, pl की value आगी 0 इसको हम दे देते हैं seventh equation जो की है हमारी fourth and last fundamental poison bracket pk, pl equal to 0 तो third, fourth, sixth, seventh equation में जो हमें poison brackets मिली हैं इन ही हम बोलते हैं fundamental poison brackets qk, ql है same same है यहाँ पर qq तो answer 0 pk, pl है यहाँ पर pp है तो answer 0 बट अगर हमारा qp होगा यहाँ तो delta kl होगा और अगर pq होगा तो minus delta kl होगा इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे और delta kl की value 1 कब होगी जब हमारे यह दोनों indices आपस में बराबर हो जाएंगे means l और k बराबर हो जाएंगे और delta kl की value 0 कब होगी जब हमारा यह indices बराबर नहीं होगे means जब l not equal to k होगा तो यह सब कुछ आपको conclusion में लिखना है equation 3, 4, 6 and 7 are known as fundamental or basic poison brackets and delta kl चाहे वो delta kl यह वाला हो चाहे वो delta kl यह वाला हो जो इन दो fundamental poison brackets में appear हो रहा है right hand side में यह 0 होगा when k not equal to l होगा and equal to 1 होगा जब आपका k equal to l होगा या l equal to k होगा एक ही बात है तो students यह थी आपकी fundamental और basic poison brackets एक, दो, तीन, चार ध्यान से इनको दिमाग में बिठा लीजिएगा क्योंकि जब हम आने वाले topics करेंगे important वाले तो वहाँ पर यह results जो हैं वो direct use होंगे तो मैं आपको कहूंगा कि यह है fundamental और basic poison brackets तो मिलेंगे students बाकी बचे हुए topics of unit 2 of classical mechanics के सा तिल देन टेक क्यार